दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। डर, भाग्य और Stocks, आज हम इस पे चर्चा करने वाले हैं। रियल एस्टेट और Stocks पे तुलना तो नहीं है, लेकिन कुछ पहलुओं पे हम चर्चा करेंगे कि हमारा जो Investment है वो कहाँ बेहतर हो सकता है। तो पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि एक भी तार अगर छूट गई तो करंट नहीं पहुंचेगा, और जब करंट नहीं पहुंचेगा तो दिमाग की बत्ती बिल्कुल भी नहीं जलेगी, पूरा जो है व्यर्थ हो जाएगा। तो इन्वेस्टमेंट्स के हिसाब से हम कह रहे हैं, ऐसा नहीं कि आप अपना खुद का घर रहने के लिए ले रहे हैं, पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें, ऐसा नहीं है। देखिए, डर, डर ये है कि इंसान के जहन में डर इतना भर दिया गया है बचपन से। आप भूत प्रेत इन सब के बारे में आप सुनते सुनते जब भी कभी आप अकेले में होते हैं, किसी ऐसे हॉन्टेड प्लेस में होते हैं, तो आपको डर लगता है, क्योंकि आपने पहले सुना हुआ है, अदरवाइज ना आपने कभी देखा होगा, ना आपने कभी महसूस किया होगा, सिर्फ डर है। तो इसी प्रकार से StockMarket में जोखिम लेने का डर आपके अंदर बना हुआ है, तो इसको आपको निकालना होगा। दूसरा, जब डर के मारे हम कोई अपॉर्चुनिटी मिस कर देते हैं, हम अपना इन्वेस्टमेंट्स बेकार कर देते हैं, तो हम अपने भाग्य को दोष देते हैं कि हमारे भाग्य में यही लिखा था, जितना पैसा बनना था, जितना मिलना था, वही लिखा था। तो इसको भी जो है, इस पे भी निर्भर रहना आपको छोड़ना होगा। और Stocks, StockMarket को देखिए हम लोग क्यों प्राथमिकता दे रहे हैं। यही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, यही एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, यही एक ऐसी जगह है जहां पूरी दुनिया के लोग, आपकी सारी इंडस्ट्रीज़, आपके जितने फंड हाउसेस, आपके जितने गवर्नमेंट की बड़ी-बड़ी स्कीम, स्वयं गवर्नमेंट, आपका ही पैसा यहाँ पे लगता है। और जो जितना बुद्धिमान है उसी हिसाब से यहाँ से पैसा बना के लेके जा रहा है। तो डर को हटाइए, भाग्य पे निर्भर रहना छोड़िए और Stocks पे बिलीव कीजिए। उसका कारण कि कुछ पहलुओं पे अगर हम चर्चा करें, जैसे मान लीजिए कुछ बड़े लोग होते हैं, जैसे कि जो बड़ा पैसा निवेश करना चाहते हैं, तो जनरली अगर मान लीजिए किसी के पास 50 लाख से 1 करोड़ रुपए के बीच में है, तो हम 1 करोड़ पकड़ लेते हैं ताकि हमें कैलकुलेशन में आसानी रहे और समझाने में भी आसानी रहे। किसी बड़े मेट्रो शहर में जैसे कि मुंबई हो गया, अगर आप 1 करोड़ का फ्लैट लेते हैं तो 1 करोड़ का फ्लैट में आपको जो रिटर्न मिलेगा, यानी कि जो आपको रेगुलर इनकम मिलता रहेगा, रेंट वगैरह, उसका यील्ड निकल के आएगा 2.5%। वो कैसे? देखिए, कोई भी करोड़ रुपए के आसपास का अगर वन बी एच के फ्लैट है तो रेंट उसमें कम से कम 20,000 के आसपास ही उसमें मिलता है। तो साल का अगर टोटल जोड़ेंगे तो भी कम निकल के आएगा, क्योंकि आपको प्रतिमाह उसमें से 2-3 हज़ार रुपये तो मेंटेनेंस देना पड़ेगा सोसाइटी को, तो और भी कम हो जाएगा। लेकिन फिर भी हम 2.5% का जो है यील्ड यानी रिटर्न पकड़ के चल रहे हैं कि आपको इस Investment से आपको आ रहा रेगुलर। बाकी रिटर्न किस प्रकार का आएगा, यानी कि जो कैपिटल आपने लगाया उसमें गेन किस प्रकार का मिलेगा। 2016 में जो नोटबंदी हुई थी उसके बाद जो कैश में लेन देन था वो मोस्टली कम हो गया है। तो जिनके पास बहुत धनराशि थी, ब्लैक का पैसा था, बिना किसी रुकावट के भैया हमारी ये बिल्डिंग में एक फ्लोर आप दे दीजिए, दो फ्लोर बुक हो गए, तीन फ्लोर बुक हो गए, इस तरीके से जब रियल एस्टेट में भाव ऊपर नीचे होता था तो जो एक आम निवेशक था वो जाता था तो उसको पता चला कि आज कोई रेट दूसरा है, कल बढ़ गया सीधे सडनली, कल पाँच परसेंट बढ़ गया, तो वो चीज़ ख़त्म हो गई। अब रियल एस्टेट में 2016 के बाद उस हिसाब से इसमें रिटर्न नहीं प्राप्त हो रहे हैं जैसा पहले हुआ करता था। 10 साल में करीब करीब जो मेट्रो सिटीज़ हैं, जो डेवलप्ड शहर हैं, उनमें मुझे लगता है कि 10 साल में कम से कम 100 परसेंट रिटर्न मिल पाएगा, यानी कि आपका पैसा डबल हो पाएगा, करीब सात परसेंट के आसपास मान के चलिए सी ए जी आर मिल सकता है। अगर एक करोड़ है, यानी कि अगर आप एफ डी में भी कर देते हैं तो एफ डी में भी अगर देखा जाए तो छः परसेंट के आसपास मिल रहा है, तो रेंट से ज़्यादा ही मिल रहा है। हालांकि एफडी में आपको कैपिटल गेन नहीं मिलेगा, वो चीज़ यहाँ पे एक अच्छी है कि रियल एस्टेट के भाव दिन ब दिन बढ़ते जाते हैं। उसके बाद अगर आप बिल्डिंग्स खरीदने जा रहे हैं एक करोड़ रुपए का, तो छः से आठ परसेंट का आपको यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी देना पड़ेगा। उसके बाद सोसाइटी के कुछ चार्जेस है वन टाइम वो पे करने पड़ेंगे, फिर मेंटेनेंस चार्जेस चलते रहेगा हर महीने। तो ये सारे जो तामझाम है, जब आप कोई भी फ्लैट या कोई भी प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो कभी भी आप ये नहीं सोचते कि ये अगले साल डबल हो जाएगा तो मैं इसको बेच दूंगा। आपने ले लिया, आप रेंट वगैरह का आनंद ले रहे हैं, बाकी आपकी वैल्यू बढ़ रही है, बस आपको इसी बात की खुशी होती है। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ सोचें और इस डर को निकाल दें तो हमारा भाग्य जो है चमक जाएगा StockMarket से। कैसे? जैसे कि हम चर्चा करें कि जैसे यहाँ पे एच सी एल टेक है, अगर मान लीजिए इसमें आपकी बड़ी धनराशि लगी हुई है, तो जैसे लास्ट ईयर इसका जो है इस वित्त वर्ष में 4.13% का यील्ड निकल के आया, जो भी आपने पैसा लगा रखा है इस स्टॉक प्राइस के हिसाब से निकल के आ रहा है। साथ ही साथ अगर देखेंगे तो करीब इस गिरी हुई मार्केट में भी आपको जो है इन पाँच वर्षों में बड़ा पैसा एच सी एल आज की डेट में करीब डेढ़ सौ परसेंट के आसपास के रिटर्न भी हैं और आपको अच्छा यील्ड डिविडेंड के रूप में भी मिल रहा है। इस तरीके से और भी कंपनियां हैं जैसे इन्फोसिस हो गई। इन्फोसिस तो अभी बहुत गिरी पड़ी है, तो हो सकता है कि आपको शीघ्र से शीघ्र इसमें और भी अच्छा रिटर्न मिल जाए। तो कहने का तात्पर्य है कि अगर आप इन कंपनियों में नहीं जाते, एक ख़तरा जो एक डर बना हुआ है कि कोई भी कंपनी कभी भी डूब सकती है, बड़े मार्केट कैप की कंपनियां हैं और इसका यील्ड भी देखिए करीब 2.65% प्राइस के हिसाब से निकल के आ रहा है। ये एग्जाम्पल के लिए हम बता रहे हैं कि आप बैंकिंग में जाना चाहते हैं जो सुरक्षित हैं, बहुत ज़्यादा उनमें रिस्क नहीं है, तो इस प्रकार के बैंकों का चुनाव कर सकते हैं जो आपको एक लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न भी देंगे और आपको डिविडेंड वगैरह भी मिलता रहेगा। ठीक है, देखिए साल में करीब चौंतीस परसेंट के आसपास का रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहा है इस गिरावट के माहौल में भी। लेकिन अगर आप सोचें बहुत गौर से कि हम कोई ऐसी कंपनी का चुनाव करें और थोड़ा रिस्क, डर को निकालते हुए थोड़ा सा जोखिम लें, तो क्या हमारी किस्मत खुल सकती है?
तो ये हम पहले नाम काट देते हैं, यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन नहीं है। हम सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि कंज्यूमर कंपनी का अगर हम चुनाव करें जिनके फंडामेंटल्स अच्छे हों, जिनका बिजनेस अच्छा हो, जो वर्षों से पूरे भारतवर्ष में अपने प्रोडक्ट्स बेच रहे हों, उनमें क्या पोटेंशियल हो सकता है। तो जैसे कि 2019 की लिस्टेड कंपनी है, लेकिन कंपनी बहुत पुरानी है, लार्ज कैप की कंपनी। साथ ही साथ आप इसका जो व्यवसाय समझेंगे, आपके घरों में पंखे, मोटर, गीज़र, इस तरीके के इलेक्ट्रॉनिक बहुत सारी चीज़ें जो वायर वगैरह है वो भी, तो एक तरफ बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ को भी अपने प्रोडक्ट्स बेचते हैं और साथ ही साथ एक आम कंज्यूमर भी इनके प्रोडक्ट्स खरीद के अपने घरों में इस्तेमाल करता है। यही कारण है कि एक साल में इस गिरावट में भी 61% के रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। छः महीने में करीब 31% के पॉजिटिव बढ़े रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। 43 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है। ये कंपनी बताने का सिर्फ यही मकसद है कि जो लोग RISK लेते हैं, अब अगर आप इसका रिटर्न देखेंगे तो 2019 में जब से लिस्ट हुई है, किसी ने अगर एक बड़ी धनराशि डाली है तो उनको 432% के जो है रिटर्न भी मिल रहे हैं, साथ ही साथ उनको थोड़ा सा खर्चा पानी डिविडेंड के रूप में भी मिल रहा है। तो 432% रिटर्न, क्या ये मामूली रिटर्न है? आपका पैसा साढ़े चार गुना के करीब होने को है। ये कोई छोटा मोटा रिटर्न तो है नहीं पाँच वर्षों में, या जब से 2019, 20, 21, 22, 23, 4 साल के आसपास। तो यही कारण है कि जब भी आप निडर होकर किसी कंपनी का चुनाव करते हैं, जोखिम लेते हैं, तो आप पैसे से पैसा बना पाते हैं। अदरवाइज देखिए क्या होता है, जो financial एडवाइजर्स होते हैं वो अपनी जगह बिल्कुल सही होते हैं। आप मुझे भी बोलेंगे, आप मुझे 5 करोड़ रुपए दे देंगे और कहेंगे कि ये मेरा पैसा है, इसको आप मैनेज कीजिए, तो मैं क्या करूँगा, डाइवर्सिफिकेशन करूँगा, कुछ पैसा बॉन्ड्स में, कुछ पैसा म्यूचुअल फंड्स में, कुछ पैसा डायरेक्ट इक्विटीज़ में, कुछ लिक्विड फंड्स में, और भी कुछ हो सकते हैं, कुछ आर ई I T वाले Stocks में जहां रियल एस्टेट से कुछ डिविडेंड भी आता रहे। तो इस तरीके से मैं डाइवर्सिफाई करूंगा ताकि आपका 5 करोड़ रुपए वो 2.5 करोड़ ना हो, बल्कि 5 करोड़ से अगर सवा पाँच करोड़ हो जाए तो आपको लगे कि चलो पैसा कम तो नहीं हुआ है। तो जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स हैं एच एन आई, वो अगर खुद से मैनेज करते हैं पैसा और RISK लेते हैं तो वो ज़्यादा पैसा बड़ा बना सकते हैं, बशर्ते वो थोड़ा सा रिसर्च नहीं कर पाते, बशर्ते वो थोड़ा सा किसी कंपनी पे एक लंबा टिक नहीं पाते, बशर्ते वो, आ, 50 Stocks ले लेते हैं तो करीब करीब एक तरीके से उससे अच्छा है कि आप 50 Stocks लेने से अच्छा है कि आप निफ्टी 50 ले लीजिए, उसका ETFs ले लीजिए, इंडेक्स फंड ले लीजिए। इस तरीके से जैसे कि अब दूसरी कंपनी का भी एग्जाम्पल लें, अवेन्यू सुपरमार्ट तीन हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये की प्राइस का। ऐसी बहुत सारी कंपनियां भी हो सकती हैं या नहीं भी हो सकती, लेकिन बिजनेस को फोकस करते हुए मैं आपको बता रहा हूं कि कंज्यूमर कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है।
रिटेल का कारोबार है, एक आम आदमी जाता है इनके स्टोर में, ख़रीदारी करता है और अपने घर पे आ जाता है। ये कंपनी अभी डिविडेंड तो नहीं दे रही है क्योंकि ये कंपनी अपने को एक्सपैंड कर रही है। अब देखिए इस वैल्यूएशन वाइज कितनी महंगी है, 104 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर ट्रेड हो रही है, 10 की फेस वैल्यू, 2017 की ये भी लिस्टेड कंपनी है। 2.5 लाख करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैप है, करीब 6000 के आसपास ये हाई बना चुका है और 6000 से अभी सैंतीस सौ अड़सठ के आसपास ट्रेड हो रहा है। साल का 4600 मैक्सिमम हाई रहा। एक साल में सवा आठ परसेंट के यानी फिक्स डिपॉजिट वाले रिटर्न आप कह सकते हैं, छः महीने में कोई रिटर्न नहीं है, चार परसेंट का नुकसान हो रहा है। लेकिन ऐसी कंपनियां अगर आप लंबे समय में देखेंगे तो जो जब से लिस्ट हुई है 2017 से आज की डेट में देखते हैं तो 488% के रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। आपके पैसे को 5 गुना कर चुकी है, ये क्या छोटी बात है? तो अगर देखें इस पीरियड में 2017 के बाद जब ये लिस्ट हुई तो उस समय कोई भी इस कंपनी को देखा होगा तो उसने सोचा होगा कि इस कंपनी में दम है या नहीं है, पैसा लगाऊं या नहीं लगाऊं, कितना लगाऊं। तो क्या हो जाता है कि वहाँ पे जो आपको डर और आपका भाग्य और यही सारी चीज़ें मिलके जो है आपको पीछे ढकेल देती हैं, तो आप कमाने से चूक जाते हैं। दरअसल कहने का तात्पर्य है कि यदि आपका बड़ा पैसा है तो बड़ी कंपनियों में लगाना पड़ेगा और ख़ासकर उन कंपनियों में जिनके प्रमोटर बहुत ही शानदार है, जिनका बिजनेस बहुत अच्छा है। अब इनके प्रमोटर्स हैं दमानी साहब, वो शेयर मार्केट के भी दिग्गज रहे हैं, तो वो दोनों चीज़ों को बैलेंस करके चल रहे हैं। उनको मालूम है कि StockMarket में कैसे हमारा स्टॉक परफॉर्म करेगा और हमें अपने बिजनेस को कैसे बढ़ाना है धीरे-धीरे पूरे भारतवर्ष में। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। जब भी आप कभी बड़ा पैसा लगाएं तो डर को सबसे पहले भगा दें अपने पोर्टफोलियो से, अपने मस्तिष्क से। उसके बाद फिर नए सिरे से सोचें कि कितना पैसा बन सकता है StockMarket से, कितना पैसा आप लगाने जा रहे हैं। मैं ये नहीं कहता किसी एक स्टॉक में लगाएं, अगर इसी तरीके के अगर 50 लाख रुपए है या 1 करोड़ रुपए है, अगर आप 5-6 कंपनियों में भी लगाते हैं तो 2-4 कंपनियां अगर आपको पैसा इसी हिसाब से रिटर्न दे रही हैं 5 सालों में, देखिए किसी साल मंदी है, किसी साल तेज़ी है, तो जब तेज़ी आती है जो मंदी में लॉस हो रहा होता है वो भी रिकवर कर लेती है और उससे ऊपर भी बढ़िया बना के दे देती है रिटर्न, क्योंकि उसका कारण है कि ये जो अर्निंग पर शेयर है ये तो अगर कंपनी कमा रही तो लगातार बढ़ ही रहा है, कुछ क्वार्टर्स को छोड़ दिया जाए कुछ समस्याएं आ जाती होंगी। तो इस चीज़ का भी आपको विशेष ध्यान रखना है पैसा लगाते वक्त। तो ओवरऑल जो सार था कि जो एच एन आई कैटेगरी के लोग हैं, 50 लाख 1 करोड़, जो रियल एस्टेट में Investment के हिसाब से निवेश कर रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं मुझे लगता है StockMarket में जोखिम लेना चाहिए। मुझे लगता है कि रियल एस्टेट से बढ़िया इन्वेस्टमेंट्स वही हो सकता है। हमारा मात्र एक डर होता है, अगर आप अच्छे स्टॉक का चुनाव कर पाएँ या अपने वित्तीय सलाहकार से आप इस बात को लेकर मशवरा करें कि मैं जो है सिर्फ इतनी कंपनियों में निवेश करना चाहता हूँ मुझे चार पांच कोई कंपनी बताइए फंडामेंटली, या आप उनको अपनी कंपनी बताइए कि आप इनका जो है रिव्यू करें कि किस प्रकार की कंपनी, मैं इनमें बड़ा जोखिम लेना चाहता हूं और बड़ा पैसा बनाना चाहता हूं, मुझे अच्छा यील्ड भी चाहिए डिविडेंड के रूप में, अगर यील्ड नहीं मिल रहा है तो मुझे ग्रोथ चाहिए, मुझे मेरा पैसा पाँच साल में दस साल में, करीब अगर दस साल में एक लंबे पीरियड में आपका एक करोड़ रुपया अगर वो पाँच गुना भी हो जाता है, दस साल की बात कर रहा हूँ, तो भी बहुत बड़ी बात है, जो कि आपको रियल एस्टेट में या किसी अदर चीज़ों में नहीं मिलेगा। और वन क्लिक में आप बाय और वन क्लिक में आप सेल कर सकते हैं। यही खासियत है कि लिक्विडिटी यहाँ पे ज़्यादा है, जबकि आप रियल एस्टेट में कोई प्रॉपर्टी बेचने जाएंगे तो पहले तो आप पहले पूरे समाज को, पूरे परिवार से डिस्कस करने के बाद किसी प्रॉपर्टी को बेचने का दुस्साहस करेंगे। अगर उसको बेचने का आपने संकल्प लिया है तो उसके लिए आपको प्रॉपर्टी बायर ढूंढने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, उसके पश्चात आप बेच पाएंगे। तो ये सारी चीज़ों को सोचना पड़ेगा कि आप इन्वेस्टमेंट्स पर्पस से कहाँ निवेश कर रहे हैं, प्रॉपर्टी में या फिर StockMarket में। यहाँ पे मैं इनकरेज नहीं कर रहा हूँ, बस आपको एक समझाने के मकसद से आज का वीडियो हमने आपके समक्ष रखा। Thank you for watching this video friends.